वेल्कम बैक टू मैं चैनल और ये है दे थ्री हम लोग अर्ली मॉनिंग मंदिर जाके ब्रेकफास्त रमने कर लिया तो आज का जो हमारा प्रोग्रम था वो था कुनार्ख टैंपल विजिट करने का तो हम लोग होटल से जल्दी निकल पड़े और रास्ते में ये एक सैंड आ विजिम है अगर आप कोई पूरी जाए तो इसे बिल्कुल भी मिस्स ना करे और हमें वहां के ओनर तो नहीं मिले बट वहां पे जो उनके इंप्लॉई थे उन्होंने हमें बताया कि इसे एक सैंड आठ को बनाने में 15 दिन लगते हैं और ये 15 दिन के बाद फिर ये नई सैं डालते हैं तक ये सेट रहे और सिर्फ पानी और सैंड से ही ये आठ रेडि करते हैं बहुत ही अच्छी अच्छी उन्होंने सैंड रेडि की थी करते हैं पाद के बाद कैंड वी ये कर दो हुए बश्य कर दो विडिती पापा होग सुगेश! ओडिती पाप होग सुगेश! में चल्वार आटरी, नो सिरा थेनी, मिदे दूपराइन करन से काली माता हुआ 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 हम जुड़कार रेकस्कारा उभरा चाहला हुआ है फृफ च्डरी situation हम् Parkốn गाली भी सम्क्राइं केया हुआ है यह सेंड आर्ट की एंट्री बाहर भी डिस्प्लेय पे सेंड आर्ट की पिक्चर लगाई हुई है इसकी एंट्री टिकट है 30 या 40 बिलो हंडर्ड ही इसकी एंट्री टिकट है यह पुरी से कुनार्क के वे में आता है फिर उसके बाद हम निकल पड़े कुनार्क टेंपल के लिए वहां का व्यू काफी अच्छा था रास्ते का बहुत ही अच्छी सिटी है और यह रास्ते का व्यू जो ड्राइवर विया है वो हमें साथ साथ में सब जो एरिया की स्राउंडिंग एरिया के बारे में हमें बताते जा रहे थे और यह हमें बता रहे थी कि जो लास्ट यर फनी साइकलोन आया था उसके कारण कितना पूरी में नुकसान हुआ कैसे सारे पेट बिलकुल जड़ से ही तूट गए और खंबे वगर बिजली के भी काफी टूट गए थे और काफी टाइम तक पूरी में लाइट नहीं थी हमारे जो ड्राइवर भाया थे वो काफी अच्छे थे उनकी ही हमने ड्यूटी लगाए थी जो भी रास्ते में अच्छी चीज आती है जा अच्छा कोई प्लेस आता है तो वह हमें वह देखे गए उन्होंने बताए कि यह एक शक की पीठ है मुझे इसका नाम इतना प्रॉपर याद देखे गए अच्छा कोई है अच्छी थोड़ी सी लेंविज प्रॉब्लम थी वह कुछ जो नेम थे वह उडिया में लेते थे तो हमें थोड़ा कम ही समझ आया अगर इसका नाम मुझे याद आया तो मैं मेंशन कर दूंगे फिर उसके बाद हम आगे अपनी जर्नी पे निकल पड़े और रास्ते में आया था चंदरभागा बीच और यहाँ पे एक इको ट्वीट करके फेस्टिवल भी चल रहा था वट वो रात को स्टार्ट होता था और आपकी आप चाहे तो उन टेंट में बुकिंग कराके भी रैक सकते हैं पर यह काफी कॉसली था यह बीच मुझे सबसे बेस्ट बीच लगा क्योंकि एक तो साफ सुत्रा था और काफी पीस थी और लग रहा था कि सारा दिन आप इस बीच पे अकेले भी इंजॉय कर सकते हैं नेचर काफी सुन्दर था यह व सिर्ण सकते हैं उन्स व कॉसर को ओना नेचर के तो खना था जो हुआ है बिल्कुल कोई डिस्टर्बंस बिल्कुल नहीं थी आप चाहे तो अकेले भी इंज्वाइक कर सकते हैं और इस बीच से हमें बिल्कुल भी जाने का मन नहीं कर रहा था क्योंकि काफी सुन्दर शांत बीच था यह में चंदरबागा बीच नहीं था आगे थोड़ा दो-तिन किलोमेटर आगे चलके में चंदरबागा बीच आता है चाहाँ पे मार्केट वगारा भी लगती है बढ्ट हम जल्दी निकल पडए क्योंकि हमें आगे कुनाख टेंपल भी जाना था और हमें ड्रैवर ने बताया था कि कॉनाक टेम्पल में ही आपको काफी टाइम लग जाएगा क्योंकि ये काफी बड़ा है फिर हमने वहाँ पर जाके गाइट कर लिया था और उन्होंने हमें सारी डिटेल इस टेम्पल के बारे में बताई अगर आप वहाँ जाएं तो आप गाइड डूर करें क्योंकि गाइड बगारा को सब इन्फोर्मिशन होती है हम लोग अगर जाएं तो वैसे ही विजट करके आजाएं क्योंकि उनको सब डिटेल में पता होता है और उन्होंने हमें वहाँ पे जो सन टेम्पल के पईये थे उनसे टाइम पता करना भी बताया मुझीकल है ड्यांस मुझीकल क्योंग बनाया इनको जो बड़ा मुंगरी खड़ा है इसे सूरिय का राथ पहले नर्थों की नादग्याना करेंगी पीछे में सूरिय कर चलता है इसलिए पहले बनाया रंगामर इनका सूरिय का राथ कैसे एक पहले से हम टाइम चेक कर सकते हैं और आजकल जो टैन का नया नोट है उसके पीछे भी इसी चकर की पिक्चर दी हुई है इस टेंपल को एक्सप्लोर करते करती ही आपको पूरा दिन लग जाएगा तो आप टाइम लेके ही चले और इसके अंदर रेस्टोरेंट भी है बट रेस्टोरेंट जो है वो नॉन वेज और वेज वाले हैं और हम लोग ढून रहे थे कि प्योर वेज हो हमने फिर बाहार आ गाइड ने हमें पूरी इसकी हिस्ट्री बताई कि ये मंदिर जो है खंडित हो चुका है इसके अंदर कोई भी भगवान की जो है वो स्टेचू नहीं है और अंग्रेजो के टाइम पे इसे बंद कर दिया गया है और इसे अब जो है मेंटेन ही करते हैं आई होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शियर करना मत भूले और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए